Hello everyone, welcome back to Gtech poly. दोस्तों आज हम एक नया सब्जेक्ट irrigation engineering का न्यू बैच लॉन्च करने वाले हैं और इस सब्जेक्ट को हम यूट्यूब पर करेंगे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। जैसा कि मैंने आप सबसे पहले ही प्रॉमिस किया था कि हमारा RCC और Surveying फर्स्ट की तो पेड कोर्स, अ, क्लासेज रहेंगी जो कि Gtech poly के ऐप पर चलेंगी, ठीक है। इसके अलावा 4th semester में Civil Engineering के 4th सेम में जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सभी सब्जेक्ट्स आपको यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किए जाएंगे। अब कुछ बच्चे ये भी कमेंट्स कर रहे थे जिन्होंने पेड कोर्स, अ, मतलब लिया है, कह रहे थे कि सर आप RCC और Surveying के अलावा अदर सब्जेक्ट भी, अ, ऐप पर ही चलाइए। तो हमने उन बच्चों को भी समझाया था, एक बार फिर से कंफर्म कर देते हैं आप सबको कि अदर सब्जेक्ट हमारा यूट्यूब पर रखने का मेन पर्पज़ ये है कि जो बच्चे थोड़ा सा वीक फैमिली से बिलोंग करते हैं, जो कोर्स को परचेज नहीं कर सकते सभी सब्जेक्ट्स के कोर्स को, तो उनके लिए भी हेल्प हो पाएगी इससे। तो इसीलिए only RCC and Surveying first की ही क्लास आपकी ऐप पर रहेंगी, बाकी सभी सब्जेक्ट्स हम वन बाई वन यूट्यूब पर कवर करेंगे, जिनमें से आज हमारा स्टार्ट हो रहा है irrigation engineering. Irrigation engineering की मैं आज आपको सिलेबस समझा देता हूँ। पहले तो इसके चैप्टर के नाम एक बार हम बता देते हैं, फिर डिटेल सिलेबस की बात कर लेंगे, ठीक है। तो irrigation engineering में ओवरऑल ये 12 चैप्टर हैं, ठीक है। अलग-अलग बुक में अलग-अलग चैप्टर का, अ, नंबरिंग हो सकती है, क्योंकि कुछ बुकों में दो चैप्टर को एक साथ मिला करके दे देते हैं। बाकी आपके जो bteup के ऑफिशियल वेबसाइट पर जो सिलेबस दिया है उसमें ये 12 चैप्टर आपको दे रखे हैं, ठीक है। जिनमें से मैं आपको ये भी बता दूं कौन-कौन से चैप्टर्स आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। जिनमें पहला है introduction, यहाँ से एक क्वेश्चन आ जाता है थ्योरी का। इसके बाद दूसरा है water recruitment, water requirement of crops, यानी फसलों के लिए पानी की जो रिक्वायरमेंट होती है, ये, ये वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यहाँ से एक से दो क्वेश्चन जरूर बनते हैं, ठीक है। तीसरा हाइड्रोलॉजिकल साइकिल, कैचमेंट एरिया और रन ऑफ है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला है मेथड्स ऑफ इरिगेशन, हालांकि introduction में भी आपको इरिगेशन के मेथड बताए जाएंगे, फिर भी हम अलग से डिटेल में स्टडी करेंगे इरिगेशन के जितने भी मेथड होते हैं, ठीक है, इनके बारे में। पांचवा कैनाल है, कैनाल डिजाइन से क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में आपके में, ठीक है। ट्यूबवेल इरिगेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। इसके बाद डैम्स है, अनइम्पोर्टेंट है ये। Canal head work and regulatory work, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्टार बना दे रहा हूँ, ये वाला इंपॉर्टेंट है आपका, ये मेथड्स ऑफ इरिगेशन, कैनाल और ये डैम्स, ट्यूबवेल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आठवां चैप्टर ये भी इंपॉर्टेंट है, canal head work and regulatory works. इसके बाद क्रॉस ड्रेनेज वर्क, यहाँ से एक क्वेश्चन आता है। हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर्स, हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर्स आप पढ़ेंगे जिसमें रे, अ, मतलब आपका कैनाल फॉल वगैरह जो होता है उसके बारे में जानेंगे। और, अ, आगे है आपका रिवर, या रिवर लिख लीजिए बेटा, River training works, river training works आपका ग्यारहवां चैप्टर है। एंड लास्ट है water logging and drainage and ground water recharge. अब यहाँ मैंने चैप्टर के नाम हालांकि बिल्कुल english में लिखे हैं सभी चैप्टर्स के नाम, लेकिन हम जो स्टडी करेंगे दोनों लैंग्वेज में करेंगे, हिंदी में भी करेंगे english में भी करेंगे। और जितना कुछ भी आपको यहाँ पर मैं पढ़ाऊँगा, प्रत्येक चैप्टर का, प्रत्येक लेक्चर का pdf आपको दिया जाएगा। pdf आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये हमारी फ्री वाली क्लास है तो फ्री वाली क्लास का जितना कंटेंट रहेगा सारा कुछ फ्री होगा। स्टडी मटेरियल आपको ऐप पर भी हम स्टडी मटेरियल वाले ऑप्शन में जो फ्री रहता है वहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे pdf। इसके अलावा telegram channel पर भी डाल देंगे, जो Gtech poly का telegram channel है। इसका एक लेक्चर आपको पर डे मिलेगा, इसका यानी irrigation engineering का एक लेक्चर आपको पर डे दिया जाएगा। और दो लेक्चर आपके RCC और Surveying फर्स्ट के ऐप पर चल रहे हैं, वो रेगुलर चल रहे हैं। Surveying फर्स्ट 8 अप्रैल से शुरू होगा, मतलब कल से स्टार्ट होगा। RCC के अब तक 12 लेक्चर हो गए। तो जिन बच्चों ने भी RCC का कोर्स इनरोल नहीं किया है कर लीजिए, बहुत अच्छे वे में हम क्लास को कवर कर रहे हैं। जिन बच्चों ने भी क्लास को इनरोल किया होगा उन्हें सब कुछ चीज़ें क्लियर हो रही होंगी अच्छे से। अगर कोई भी कैसा भी कन्फ्यूजन रहता है किसी का, तो मैंने आप सबको अपना पर्सनल नंबर भी दे रखा है, आप मुझसे पर्सनली बात करके भी पूछ सकते हैं। तो RCC का कोर्स है, इसको एक बार मैं आपको बता देता हूँ। इसकी फ़ी हमने तीन सौ रुपये रखी है, ठीक है। और जो आपका Surveying फर्स्ट है इसकी फ़ीस हमने केवल दो सौ रुपये रखी है। जो बच्चे अब तक नहीं खरीदे हैं इस कोर्स को, आप लोग इनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा जितने सब्जेक्ट हैं सभी सब्जेक्ट आपके यूट्यूब पर चलेंगे। उम्मीद है आप सब समझ पाए होंगे इस चीज़ को। इसमें हमारा तीसरा चैप्टर खत्म होने वाला है RCC में, तो हम विद इन टाइम, मतलब बहुत अच्छे समय में इसको पूरा सब्जेक्ट को कवर भी कर लेंगे, साथ में रिवाइज भी कर लेंगे, क्योंकि मैंने आपको पहले ही कहा था जब आप फीस दे रहे हैं तो उतनी ही ज़्यादा हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है कोर्स को सही टाइम पर सही वे में कवर कराना। तो इसीलिए आप लोगों को भी ये कोर्स लेना चाहिए। बाकी जितने सब्जेक्ट्स हम यूट्यूब पर वन बाई वन कवर करेंगे। मुझे उम्मीद है इतना आपको अब तक का सब कुछ समझ में आया होगा। तो ये जो बारह चैप्टर्स हैं ना, इनका मैं एक बार आपको डिटेल्ड सिलेबस समझा देता हूँ कि किस चैप्टर के अंदर कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़ने हैं, जो कि आपको ऑफिशियल सिलेबस है, ठीक है। फिर इस सिलेबस का pdf भी आपको हम टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर देंगे। तो आज के लेक्चर में हम ओनली सिलेबस डिस्कस करेंगे, इसके बाद आपका चैप्टर नंबर फर्स्ट से स्टार्ट करेंगे क्लास को कल से, क्लियर ना। तो चलिए देख लेते हैं हम सिलेबस इसका। देखिए ये है irrigation engineering का ऑफिशियल सिलेबस। तो सबसे पहले हम इसके डिटेल्ड कंटेंट को देख लेते हैं कि इसमें किस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स हैं। तो सबसे पहला चैप्टर है हमारा introduction. Introduction चैप्टर के अंदर आपको ये टॉपिक, चार टॉपिक्स पढ़ने हैं। पहला आपको पढ़ना है डेफिनेशन ऑफ इरिगेशन, दूसरा आपको पढ़ना है necessity of irrigation comma role of irrigation in countries economy, मतलब आपको इरिगेशन की आवश्यकता बतानी है और इसमें आपको ये भी बताना है कि कंट्री की जो इकोनॉमी है उसमें इरिगेशन का क्या रोल है। तीसरा आपको पढ़ना है history of development of irrigation in India, मतलब इंडिया में इरिगेशन के डेवलपमेंट का इतिहास क्या रहा है इसके बारे में पढ़ना है। और चौथा टॉपिक आपको पढ़ना है major medium and minor irrigation projects of India, मतलब इंडिया के जो, अ, बड़े, मध्यम और छोटे इरिगेशन प्रोजेक्ट्स हैं उनके बारे में पढ़ना है, ठीक है।
तो ये आपका पहला चैप्टर के चार टॉपिक हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये, लेकिन फिर भी हम पढ़ेंगे इसको, ठीक है। दूसरे चैप्टर की बात कर लेते हैं। दूसरा चैप्टर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वाटर रिक्वायरमेंट ऑफ क्रॉप्स। तो इसमें आपको कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं? इसमें पहला टॉपिक आपको पढ़ना है principal crops in India and their water requirement, मतलब इंडिया में जो हमारी मुख्य फसलें हैं उनके बारे में पढ़ना है और उनके लिए पानी की क्या-क्या रिक्वायरमेंट है ये आपको पढ़ना है। दूसरा टॉपिक आपको पढ़ना है क्रॉप सीजन। क्रॉप सीजन आपके सिलेबस में दो ही दे रखे हैं, खरीफ एंड रबी। तो आपको खरीफ और रबी सीजन के बारे में पढ़ाई करनी है, ठीक है। अब आते हैं दूसरे चैप्टर के अगले टॉपिक पर। अगला टॉपिक आपको इसमें पढ़ना है सॉइल वाटर के बारे में, सॉइल क्रॉप के बारे में, सॉइल वाटर रिलेशनशिप। मतलब आपको यहाँ पर तीन है, ये सॉइल वाटर है, सॉइल क्रॉप है और सॉइल वाटर रिलेशनशिप, इन तीनों के बारे में पढ़ना है। इसके बाद आपको पढ़ना है ड्यूटी के बारे में, डेल्टा के बारे में एंड वेस्ट पीरियड पढ़ना है आपको, और इन तीनों की रिलेशनशिप भी आपको देखनी है। ड्यूटी क्या है, डेल्टा क्या है, वेस्ट पीरियड क्या है और तीनों में आपस में क्या रिलेशन होता है। नेक्स्ट टॉपिक आपको पढ़ना है इसमें gross command area GCA and दूसरा पढ़ना है कल्चरल कमांड एरिया सीसीए। आगे फिर आपको पढ़ना है इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन, इरिगेशन की इंटेंसिटी के बारे में पढ़ना है आपको, पैलियो इरिगेशन पढ़ना है, कोर के बारे में पढ़ना है, क्रॉप रेशियो पढ़ना है, क्रॉप पीरियड पढ़ना है, बेस पीरियड, ड्यूटी, डेल्टा और relation between duty delta and base period, मतलब ऊपर वाले टॉपिक के टॉपिक यहाँ लिख दिए नीचे। तो ये टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं सेकंड चैप्टर में, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपके सिलेबस में, ठीक है। इसके बाद अगले चैप्टर की बात कर लेते हैं। अगला चैप्टर हमारा तीसरा chapter hydrological cycle, catchment area and run off. इसके अंदर कौन-कौन से टॉपिक हैं आप देख सकते हैं। रेनफॉल है, आपको डेफिनेशन बतानी है रेन गेज की, इसमें आपको automatic and non automatic rain gauge पढ़ने हैं। देन आफ्टर आपको methods of estimating average rainfall, average rainfall के एस्टिमेटिंग के मेथड बताने हैं। Advantage of keeping rainfall record, rainfall record जो होते हैं, रेनफॉल रिकॉर्ड जो होते हैं हमारे, उसके लिए एडवांटेज बताने हैं। अर्थमेटिक सिस्टम, यानी कि इसमें आपको अर्थमेटिक सिस्टम पढ़ना है, कैचमेंट एरिया पढ़ना है, रन ऑफ पढ़ना है, फैक्टर अफेक्टिंग रन ऑफ यानी रन ऑफ को अफेक्ट करने वाले फैक्टर के बारे में पढ़ना है, हाइड्रोग्राफ पढ़ना है, basic concept of unit hydrograph के बारे में भी आपको इस चैप्टर के अंतर्गत पढ़ाई करनी है, ठीक है। ये तीसरे चैप्टर के टॉपिक्स हो गए। चौथे चैप्टर में जो आपके सिलेबस में दिया है, चौथा चैप्टर है मेथड्स ऑफ इरिगेशन। इरिगेशन के मेथड कौन-कौन से हैं, तो आपको इसमें फ्लो इरिगेशन के बारे में पढ़ना है, इसके एडवांटेज और लिमिटेशंस। दूसरा लिफ्ट इरिगेशन पढ़ना है। लिफ्ट इरिगेशन में आप ट्यूबवेल के बारे में पढ़ेंगे, आप पढ़ेंगे इसमें सबमर्सिबल एंड आप इसमें पढ़ेंगे well irrigation, advantage and disadvantage. अगला मेथड पढ़ेंगे आप इसमें sprinkle irrigation. Sprinkle irrigation conditions favourable and essential requirement for sprinkle irrigation. Sprinkle system के बारे में पढ़ेंगे, क्लासिफिकेशन एंड कंपोनेंट पार्ट पढ़ेंगे आप इसका। अगला आप ड्रिप इरिगेशन पढ़ेंगे।
Suitability of drip irrigation, layout और कंपोनेंट पार्ट पढ़ना है आपको और इसके एडवांटेज देखने हैं। <clears throat> मतलब आपको चार मेथड देखने हैं इरिगेशन के, flow irrigation, lift irrigation, sprinkle irrigation और ड्रिप इरिगेशन। इन के बारे में आपको जो जो टॉपिक दिए हैं ये स्टडी करने हैं। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा कैनाल, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। कैनाल के बारे में देखिए क्या क्या पढ़ना है आपको। सबसे पहले आपको इसमें फैक्टर्स पढ़ने हैं to be considered in canal alignment. Canal alignment में जो फैक्टर्स कंसीडर किए जाते हैं उनके बारे में पढ़ना है। दूसरा टॉपिक आपको इसमें पढ़ना है functions and purpose of various component of canal. Canal के जितने कंपोनेंट हैं उनके पर्पज आपको बताने हैं, उनके फंक्शंस बताने हैं, ठीक है। तीसरा टॉपिक पढ़ेंगे आप क्लासिफिकेशन ऑफ कैनाल। कैनाल का क्लासिफिकेशन करना है एंड देयर फंक्शंस, उनके काम भी आपको बताने हैं, ठीक है। आगे फिर sketch of different canal cross section, यानी कि आपको जो अलग अलग टाइप के कैनाल के क्रॉस सेक्शन है उन सबके स्केच खींचने हैं, मतलब डायग्राम बनाने हैं। अगला आपका चौथा टॉपिक है various type of canal lining. Canal lining के टाइप्स आपको बताने हैं, their relative, their related advantage and disadvantage, आपको इसके लाभ हानि भी बताने हैं, स्केच भी बनाने हैं आपको लाइंड कैनाल एक्स सेक्शन का, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे आप इसमें ब्रीचेज के बारे में, कॉज पढ़ेंगे इसके, method of plug canal breaches पढ़ेंगे एंड देयर कंट्रोल, इनकी कंट्रोल भी देखेंगे। नेक्स्ट आप maintenance of lined and unlined canal के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। ये टॉपिक्स हैं आपके कैनाल के अंतर्गत। अगला देख लेते हैं, अगला चैप्टर छठा चैप्टर है ट्यूबवेल इरिगेशन। हालांकि ट्यूबवेल इरिगेशन आपको ऊपर बताया गया था जो कि स्प्रिंकल का ही एक टाइप है, फिर भी आप इसमें पढ़ लेंगे अलग से चैप्टर को, ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट पार्ट कवर कराऊंगा, लेकिन मैं आपको पूरा सिलेबस समझा दे रहा हूँ क्या क्या आपको पढ़ना है, ठीक है। अगला है आपका आ, मतलब छठे चैप्टर का पहला टॉपिक है इंट्रोडक्शन पढ़ना है आपको ट्यूबवेल इरिगेशन का। आपको इसमें एक्यूरेंस ऑफ ग्राउंड वाटर के बारे में पढ़ना है, लोकेशन एंड कमांड देखना है, एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज पढ़ने हैं, कंपैरिजन करना है आपको, कंपैरिजन कैनाल इरिगेशन के साथ इसका। अगला आपको ट्यूबवेल्स के बारे में पढ़ना है, एक्सप्लेनेशन ऑफ टर्म्स, इसके सभी टर्म को एक्सप्लेन करना है, वाटर टेबल के बारे में पढ़ना है, रेडियस ऑफ इन्फ्लुएंस के बारे में पढ़ना है, डिप्रेशन देखना है आपको, डिप्रेशन हेड के बारे में। आगे आपको कोन ऑफ डिप्रेशन पढ़ना है, कन्फाइंड एंड अनकन्फाइंड एक्यूफर पढ़ने हैं, yield of a well and methods of determining yield of well, यानी कि आपको इसमें जो कुएं होते हैं उनकी यील्ड के बारे में पढ़ना है, यील्ड को डिटरमाइन करने के मेथड भी आपको देखने हैं। नेक्स्ट टॉपिक आपको पढ़ना है टाइप्स ऑफ ट्यूबवेल्स, जिसमें आपका कैविटी टाइप आएगा और आपका स्टेनर टाइप आएगा और स्लोटेड टाइप आएगा, and their choose sorry choice, their choice भी देखनी है आपको, ठीक है।
आगे देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट दो टॉपिक और हैं इस चैप्टर के। एक है मेथड ऑफ बोरिंग, बोरिंग के मेथड बताने हैं, इंस्टॉलेशन ऑफ वेल असेंबली के बारे में लिखना है, डेवलपमेंट ऑफ वेल के बारे में आपको लिखना है इसमें। आगे पंप सिलेक्शन के बारे में पढ़ना है, इंसुलेशन एंड मेंटेनेंस भी बताना है पंप का, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक आपका वाटर हार्वेस्टिंग टेक्निक्स, यानी कि जो वाटर हार्वेस्टिंग की टेक्निक्स है उनके बारे में लिखना है, इसकी नीड बतानी है क्या है, इसकी रिक्वायरमेंट ऑफ वेरियस मेथड्स, यानी कि विभिन्न प्रकार के जो मेथड्स हैं उसकी ज़रूरत बतानी है आपको। Run off from roof crop, roof crop के रन ऑफ के बारे में, रूफ क्रॉप से जो रन ऑफ होता है उसके बारे में बताना है। ग्राउंड सरफेस के बारे में, construction of recharge pits and recharge well and their maintenance, इसके बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। अभी मैं आपको english में सिलेबस समझा रहा हूँ क्योंकि ऑफिशियल वेबसाइट पर syllabus english में ही होता है, बाकी मैं आपको पढ़ाऊंगा दोनों लैंग्वेज में, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। नेक्स्ट आप पढ़ेंगे डैम्स के बारे में। डैम्स में आपको क्लासिफिकेशन ऑफ डैम्स देखना है, आपको अर्थन डैम्स पढ़ने हैं, टाइप पढ़ने हैं इनके, कॉजेज ऑफ फेलियर पढ़ना है, क्रॉस सेक्शन ऑफ होमोजीनस पढ़ना है आपको, जॉन्ड पढ़ने हैं इसके, आपको इसका, आ, डायफ्राम पढ़ना है, type earthen dam, earthen dam का डायफ्राम, ठीक है। मेथड्स ऑफ कंस्ट्रक्शन देखने हैं आपको, gravity dam, type, cross section of dam और मेथड्स ऑफ कंस्ट्रक्शन देखना है। आगे आपको टॉपिक पढ़ना है इसमें concept of small and micro dams का कॉन्सेप्ट, आगे concept of spillway and energy dissipators पढ़ने हैं, ठीक है। डिसीपेटर्स क्या होते हैं, डिसीपेटर्स, हालांकि ये टॉपिक जेई में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके डिप्लोमा के हिसाब से डैम बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको ये टॉपिक्स देखने के बाद एहसास हो रहा होगा इरिगेशन में कितना कुछ पढ़ना होता है हमें, लेकिन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको बता देंगे क्या क्या मेन है। जो आप बच्चे सारा नहीं पढ़ना चाहते मेन मेन पार्ट पढ़ लीजिएगा, ठीक है। सारा कुछ बता देंगे आपको पेपर के हिसाब से भी, डिटेल्ड नॉलेज के हिसाब से भी सारा कुछ कवर हो जाएगा। अगला चैप्टर आपको कैनाल हेडवर्क पढ़ना है और रेगुलेटरी वर्क के बारे में पढ़ना है। ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, छोटा भी है। इसमें आपको पढ़ना है choice of location of canal headwork, यानी कैनाल हेडवर्क की लोकेशन चॉइस कैसे करते हैं, मतलब कैसे चूज करते हैं उसको, ठीक है। आगे ऑब्जेक्ट पर डेफिनेशन पढ़नी है कैनाल हेडवर्क की, ऑब्जेक्ट देखने हैं, जनरल लेआउट देखना है, फंक्शंस देखने हैं आपको, डिफरेंट टाइप ऑफ हेडवर्क। आगे आपको डिफर, डिफरेंस बताना है between weir and barrage, weir और बैराज में क्या डिफरेंस होता है इस टॉपिक के अंदर, इस चैप्टर के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर आपका क्रॉस ड्रेनेज वर्क है। क्रॉस ड्रेनेज वर्क का भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है पेपर में, यहाँ से फिक्स क्वेश्चन आपको बता देंगे कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आते हैं। इसमें आपको बेटा functions and necessity cross drainage work लिखना है। आगे types of cross drainage work पढ़ने हैं। अब देखिए यहाँ पर ये एक्वाडक्ट, इसकी डेफिनेशन पूछी जाती है, सुपर पैसेज की डेफिनेशन पूछी जाती है एग्जाम में, लेवल क्रॉसिंग इनलेट एंड आउटलेट, ये भी इंपॉर्टेंट है। आगे आपको स्केच बनाने हैं, cross section, sorry cross drainage work के स्केच खींचने हैं, ठीक है। ये दो टॉपिक थे, इन्हें आपको कवर करना है इस चैप्टर में। आगे दसवें चैप्टर के अंदर आपको क्या क्या पढ़ना है, इसमें कुछ डेफिनेशंस है हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर्स की और उनके स्केच भी हैं, तो ये भी छोटा सा है। फॉल्स के बारे में पढ़ना है आपको, क्रॉस एंड हेड रेगुलेटर्स के बारे में पढ़ना है, आउटलेट्स के बारे में पढ़ना है और कैनाल स्केप्स के बारे में पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट दो चैप्टर और हैं, इलेवन चैप्टर आपका river training works. River training works के टॉपिक कौन कौन से हैं, वेरियस रिवर स्टेजेस पढ़ने हैं आपको, purpose and functions of river training work देखना है आपको, मींडरिंग पढ़ना है आपको ऑफ रिवर्स। आगे आपको इसमें मेथड्स ऑफ रिवर ट्रेनिंग पढ़ना है आपको, गाइड बैंक्स पढ़ने हैं, मार्जिनल इम्बैकमेंट के बारे में पढ़ना है आपको, आपको रिटायर्ड, रिटायर्ड कह दीजिए या फिर आप लीव्स कह दीजिए इम्बैकमेंट, इसके बारे में पढ़ना है आपको, ग्रोइंस के बारे में पढ़ना है, स्पर्स के बारे में पढ़ना है, पिचेज के बारे में पढ़ना है, आइसलैंड एंड कट ऑफ के बारे में पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद आपको नेक्स्ट और लास्ट चैप्टर है आपका water logging and drainage and ground water recharge. ये ती, तीन नाम है इस चैप्टर के, तीन टॉपिक है मतलब इस चैप्टर में मेन मेन। इसके अंदर देखिए क्या क्या पढ़ेंगे आप। डेफिनेशन देखेंगे वाटर लॉगिंग के बारे में, इट्स कॉजेज, इसके कारण देखेंगे, एंड इल इफेक्ट्स, इसकी बीमारी के प्रभाव देखेंगे, मतलब इसके कारण कौन कौन सी बीमारियां हो सकती हैं। आप डिफ्लेक्शन देखेंगे, प्रिवेंशन भी देखेंगे आप, एंड आप आगे देखेंगे रेडीमीज, ठीक है। नेक्स्ट आपका टॉपिक इसमें पढ़ना है surface and sub surface drains and their layout, यानी सरफेस पे जो ड्रेन्स है और सब सरफेस वाली ड्रेन्स के बारे में पढ़ना है और उनके लेआउट भी आपको खींचने हैं, ठीक है। लास्ट टॉपिक आपका इसमें concept and various techniques used for ground water recharge, ground water recharge की जो आपका कॉन्सेप्ट है उसकी जो टेक्निक्स हैं उनके यूज आपको बताने हैं, ठीक है। तो ये आपका ओवरऑल irrigation engineering का डिटेल्ड सिलेबस था। बाकी आपका ये असाइनमेंट वर्क वगैरह ये सब आपको नहीं देखना है। तो मुझे लगता है आप सबको ये डिटेल में समझ आ गया होगा इस चैप्टर, इस सब्जेक्ट में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं डिटेल्ड में अच्छे से, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम सिर्फ आपको सिलेबस ही समझा रहे थे, तो इसमें सिलेबस रखते हैं हम केवल। अब हमारा जो लेक्चर नंबर फर्स्ट आएगा introduction चैप्टर का, बहुत जल्दी मिलेगा आपको। कोशिश करेंगे पर डे आपको एक लेक्चर मिलता रहे, फिर भी अगर थोड़ा बहुत डिले हो जाए तो परेशान ना हो, क्योंकि हमारी ऐप पर जो क्लास चल रही है उन्हें रेगुलर रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बच्चों ने उसमें फ़ीस पे की है इसलिए, ठीक है। बाकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हम यहाँ भी दिखाएंगे अपनी पूरी, लेकिन अभी अगर आपने अभी भी कोर्स परचेज नहीं किया तो उसे ज़रूर कर लीजिए, बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है उससे RCC और Surveying फर्स्ट में, ठीक है। तो मिलेंगे बहुत जल्द अगले किसी लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।